दोस्तों welcome back to this new video. मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई Saddam Kassim. आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे ChatGPT क्या होता है और इसकी हेल्प से आप लाखों रुपए कमाने वाले tools website कैसे क्रिएट कर सकते हो। फिर चाहे आप एक कोडर हैं, एक प्रोग्रामर हैं या आप एक WordPress डेवलपर हैं, आप tools website बना करके लाखों रुपए बहुत ईजिली अर्न कर सकते हो। पहले समझते हैं tools website असल में होती क्या है। आपने इस वेबसाइट का नाम ज़रूर सुना होगा, या शायद आपने इस वेबसाइट को यूज़ किया हो, small S E O tools dot com. इस वेबसाइट पे आप देखो काफ़ी छोटे-छोटे tools मिलेंगे, जैसे कि प्लेगरिज्म चेकर है। आप इस टूल की हेल्प से किसी भी कंटेंट की डुप्लीकेसी चेक कर सकते हो। आर्टिकल रीराइटर है, इसकी हेल्प से आप आर्टिकल्स को दोबारा रीराइट करवा सकते हो। ग्रामर चेकर है, यहाँ पे वर्ड काउंटर भी है। अब देखने में तो बड़ी कॉमन सी ये साइट लग रही है, बट एक्चुअल में इसकी अर्निंग कैलकुलेट करते हैं कि हर महीने ये वेबसाइट कितना कमाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको इस वेबसाइट का ट्रैफिक दिखाता हूँ। आप यहाँ पर देखो फरवरी 2023 में 8.44 मिलियन, 80 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने इस वेबसाइट पे विजिट किया, इनके tools को यूज़ किया। देन आफ्टर मार्च 2023 में ऑलमोस्ट 9 मिलियन, 90 लाख का ट्रैफिक था। एंड रिसेंटली अप्रैल 2023 में ऑलमोस्ट 8 मिलियन यानी कि 80 लाख लोगों ने फिर से इस वेबसाइट पे विजिट किया और tools को यूज़ किया। एक छोटा सा मैथमेटिक्स यहाँ पे करके देख लेते हैं। मान लेते हैं एक व्यू पर गूगल एडसेंस इनको 0.1 पैसे पे करता है और 80 लाख का ट्रैफिक हर महीने आता है, तो आप इसको 80 लाख से एक बार मल्टीप्लाई करके देखो कितना आता है, 8 लाख रुपए पर मंथ। ये सिंपल सी दिखने वाली वेबसाइट 8 लाख रुपए पर मंथ इसके वेबसाइट ओनर को कमा करके देती है। तो अगर आप भी इस तरह की एक tools website बना लेते हो, उसे इंटरनेट पे लॉन्च कर देते हो, तो नो डाउट आप भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम वर्ड काउंटर बना करके देखेंगे। वर्ड काउंटर क्या है, इसमें आप कोई भी पैराग्राफ पेस्ट करोगे तो ये टूल नंबर ऑफ वर्ड्स को काउंट करके बता देगा। जैसे कि मेरा ये ब्लॉग है वेबसॉफ्ट ग्लोबल डॉट कॉम, और यहाँ से मैं इस पैराग्राफ को कॉपी करके इस बॉक्स में हम पेस्ट कर देते हैं। देन आफ्टर काउंट वर्ड्स पे क्लिक करेंगे और देखो आप, ये टूल नंबर ऑफ वर्ड्स को काउंट करके रिजल्ट जनरेट करता है। सो इस पूरे पैराग्राफ में टोटल कितने वर्ड्स थे, 67 वर्ड्स थे। कैरेक्टर्स भी इसने काउंट कर लिया स्पेस के साथ में और विदाउट स्पेस। तो इस तरह का एक वर्ड काउंटर आज के इस वीडियो में हम ChatGPT की हेल्प से क्रिएट करेंगे। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आना हुआ है प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, आप सपोर्ट करेंगे तो इसी तरह की और भी काम की वीडियोस मैं आगे आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें गूगल पे जाना है। नाउ यहाँ पे टाइप करेंगे ChatGPT. सबसे फर्स्ट वेबसाइट आपको दिखाई देती है open A I dot com introducing ChatGPT. ChatGPT एक चैटबॉट है जो नवंबर 2022 में ओपन ए आई नाम की एक कंपनी ने लॉन्च किया था। ये टूल क्या करता है, बेसिकली आप कोई भी कमांड अगर इसको देते हो तो आपकी कमांड को एनालाइज करके ये टेक्स्ट फॉर्मेट में रिजल्ट जनरेट करके आपको देगा। तो यहाँ पे सबसे नीचे दिया होता है ट्राई ChatGPT, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। आपके पास कोई भी जीमेल अकाउंट है उससे आप फ्री साइन अप कर लेना। यहाँ पे हम फ्री अकाउंट यूज़ करेंगे ChatGPT का।
आपको कोई भी पैसे वैसे पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर मैं ChatGPT को एक कमांड दूंगा। मैंने कमांड यहाँ पे क्या टाइप किया है, I want to create a word counting tool on my WordPress website. If I write a paragraph in a text area field and press the count words button, then it will count the number of words in that paragraph and display the result below the button. I don't want to use any plugin. मैंने इसको बोला भाई कोई प्लगइन मुझे यूज़ नहीं करना है, तो कोई प्लगइन ये रेकमेंड भी नहीं करेगा। I want you to help me with a code that I can use in my WordPress website to create such word counting tool. Can you help me? अब यहाँ पर आप देखो, मैंने इसको डिटेल में समझाया है कि मुझे क्या चाहिए। मैंने इसको साफ-साफ बोला है कि मेरी WordPress website पे मुझे एक वर्ड काउंटिंग टूल चाहिए, एक टेक्स्ट एरिया फील्ड होगा जिसके अंदर अगर मैं पैराग्राफ राइट करता हूँ और जब मैं काउंट वर्ड्स बटन पे क्लिक करूँ तो जितने भी वर्ड्स उस पैराग्राफ में हैं वो काउंट होकर के उसका रिजल्ट बटन के नीचे डिस्प्ले होना चाहिए। और मैंने इसको क्लियरली ये भी बोला है कि कोई प्लगइन मैं यूज़ नहीं करना चाहता और WordPress साइट का नाम लिया है मैंने, तो ये WordPress के हिसाब से मेरी हेल्प करेगा। अब जैसे ही मैं एंटर पुश करूंगा तो ये अपना आंसर मुझे देगा। तो यहाँ पे इसने क्या लिखा, certainly I can help you with the code to create a word counting tool for your WordPress website. मतलब ये हमारी हेल्प करेगा। यहाँ पे आप देखो ये सारे स्टेप्स आपको देता है। स्टेप वन क्या कह रहा है, ये एक नया टेम्पलेट क्रिएट करने को कह रहा है। In your WordPress theme directory create a new file called, इस नाम की पहले एक फाइल हमें क्रिएट करनी है। This file will serve as a template for the page that will contain your word counting tool. ये सब कुछ एक्सप्लेन करता है कि ये फाइल बनानी है, ये फाइल कहाँ बनानी है वो भी बताएगा। देन आफ्टर ये कह रहा है कि ये फाइल क्या काम करेगी, ये एज अ टेम्पलेट काम करेगी। तो सबसे पहले हमें अपने होस्टिंग में लॉगिन करना होता है। सो, मैं अपनी हर एक वेबसाइट को होस्ट करने के लिए Hostinger की होस्टिंग ही यूज़ करता हूँ। यहाँ पे एक ऑफर मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आप मेरे एफिलिएट लिंक जो कि है Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger, अगर आप इस लिंक के जरिए Hostinger से होस्टिंग परचेज करते हो तो मैं आपको Elementor Pro प्लगइन जिसका एक्चुअल कॉस्ट फिफ्टी नाइन डॉलर्स है एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करूँगा। कैसे मिलेगा? जब आप Hostinger से होस्टिंग लेते हो मेरे एफिलिएट लिंक के जरिए तो डेफिनेटली आपको Hostinger से पेमेंट की रिसीट आपके ईमेल पे आती है, उसका स्नैपशॉट ले लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म का लिंक मैंने आपको दिया हुआ है, उस फॉर्म को फिल कर देना। जैसे आप उस फॉर्म को फिल कर दोगे, स्नैपशॉट को अपलोड कर दोगे, मेरी टीम वेरीफाई कर लेगी भाई कि हाँ आपने हमारे एफिलिएट लिंक के जरिए Hostinger से होस्टिंग ली है, तो आपको ईमेल के थ्रू मैं Elementor Pro प्लगइन फिफ्टी नाइन डॉलर वाला एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड करूंगा। तो वापस अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। अपने Hostinger अकाउंट में मैं पहले लॉगिन करूंगा। सो भाई ये रहा मेरा Hostinger का डैशबोर्ड और यहाँ पे डोमेन नेम दिया हुआ है ओवरपास डॉट इन, जिसमें मैंने ऑलरेडी WordPress को इंस्टॉल किया हुआ है। अब ChatGPT कमांड के हिसाब से In your WordPress theme directory create a new file called, इस नाम की मुझे एक फाइल बनानी है। कहाँ बनानी है? थीम डायरेक्टरी के अंदर। तो पहले इस नाम को यहाँ से कॉपी करेंगे, exact name. Then after Hostinger में आ जाते हैं, आपको सिंपली मैनेज बटन पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा file manager. All right, so ये है public underscore H T M L. Double click करेंगे, ये फोल्डर ओपन हो जाएगा। देन आफ्टर आपको जाना होता है डब्ल्यू पी हाइफन कॉन्टेंट वाले फोल्डर में, इस पर भी आप डबल क्लिक करोगे। इसके बाद ये आ गया थीम्स वाला फोल्डर, इस पर भी डबल क्लिक करेंगे, ये फोल्डर भी ओपन हो गया। राइट now एस्ट्रा थीम मेरी WordPress वेबसाइट पे एक्टिव है, तो ये रहा एस्ट्रा थीम का फोल्डर, डबल क्लिक करके इसे भी ओपन करेंगे और यहाँ पर हमें एक फाइल क्रिएट करनी है। ये बेसिकली थीम की डायरेक्टरी है, इसे आप थीम का फोल्डर भी कह सकते हो। यहीं पर हमें वो फाइल क्रिएट करनी है। तो फाइल क्रिएट करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड पे देखो ये दिया हुआ है न्यू फाइल वाला option, let's click on it. जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, जो नाम हमने ChatGPT से कॉपी किया था उस नाम को यहाँ पर पेस्ट करेंगे। जैसे ये डॉट पी एच पी इसको मिलेगा ना, आप क्रिएट करो तो ऑटोमेटिकली इस फाइल को ओपन भी कर देगा। देखो ये सेम फाइल ओपन हो गई है, WordPress hyphen count hyphen template dot P H P. अब अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप कह रहा है add code to the template file. जो नीचे कोड दिया हुआ है ना, इसको मुझे उस वाली फाइल के अंदर पेस्ट करना है। तो इस ऑप्शन से आप पूरे का पूरे कोड को एक क्लिक में कॉपी कर सकते हो। फिर यहाँ पे वापस आते हैं और पेस्ट कर देंगे सेम कोड को। अभी सेव मत करो, अभी फिलहाल इतना ही करते हैं। अगला कमांड रीड करेंगे। अगला कमांड क्या कह रहा है ये? This code creates a custom page template with a form containing a text area and a count words button. ये कह रहा है कि जो कोड हमने पेस्ट किया है ना, ये बेसिकली कस्टम टेम्पलेट क्रिएट करता है, जिसकी हेल्प से एक टेक्स्ट एरिया और एक काउंट वर्ड्स नाम का बटन क्रिएट हो जाएगा। When the button is clicked, it triggers a JavaScript function. जब बटन को क्लिक करेगा तो एक जावास्क्रिप्ट का कोड भी होगा, तो जावास्क्रिप्ट के फंक्शन को वो बटन ट्रिगर करेगा। देखो सारी चीजें एक्सप्लेन भी करता है, यूं ही हवा में कुछ नहीं है। कोड इसने अगर आपको दिया है तो बता रहा है अभी वो कोड क्या काम करेगा। अब नीचे देखो यहाँ पे अगला स्टेप क्या है, create a new WordPress page using the template. तो हमें एक नया पेज बनाना है टेम्पलेट को यूज करके। In your WordPress admin area create a new page. On the right hand side you should see a template option, select the word count template. अब WordPress के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे हम, चलते हैं WordPress के डैशबोर्ड में, एक नया पेज क्रिएट करते हैं और यहाँ पर असल खेल है, क्योंकि जो हमने टेम्पलेट क्रिएट किया है ना उसे यहाँ पे यूज भी करेंगे। तो इस पेज का हम नाम देते हैं वर्ड काउंटर, ठीक है। Then after right hand side पे देखो ये दिया हुआ एक ऑप्शन पेज एट्रीब्यूट्स में टेम्पलेट। ओके, सो यहाँ पर वो टेम्पलेट वाली फाइल अवेलेबल नहीं है। रीजन ये है कि मैंने यहाँ पर एक फाइल तो क्रिएट की है, आ, होस्टिंग में, ये देखो ये फाइल क्रिएट की है, बट इसको सेव नहीं किया था। मैंने आपको बोला था सेव मत करना, पहले इसको मुझे सेव करना होगा। तो ये देखिए यहाँ पे सेव हो जाएगी, ठीक है, सेव हो गई। इसके बाद वापस WordPress के डैशबोर्ड में आते हैं, इस पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। नाउ फिर से इसको नाम देंगे वर्ड काउंटिंग टूल, ठीक है, कुछ भी नाम आप यहाँ पे दे सकते हो। इसके बाद टेम्पलेट्स में से देखो आपको ये मिलेगा वर्ड काउंट टेम्पलेट। यही सेम टेम्पलेट हमने अभी क्रिएट किया था होस्टिंग में लॉगिन करके। क्लिक करेंगे और पब्लिश कर देंगे, दैट्स इट। बस इतना ही करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट कमांड कुछ भी नहीं है, सिंपल दिया हुआ है, पेज को भी पब्लिश कर दो और यूआरएल पे विजिट करो। तो चलिए अब इस पेज का फ्रंट एंड ओपन करके देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखो एक टेक्स्ट एरिया बन करके आ गया और ये काउंट वर्ड्स वाला ऑप्शन है। अब मेरा ये ब्लॉग है, यहाँ से फिर से सेम टेक्स्ट को मैं कॉपी कर लेता हूँ। ये काम करते हैं, यहाँ से बड़ा बड़ा पैराग्राफ पूरा का पूरा कॉपी करेंगे। ये मैंने कॉपी कर लिया। वापस आते हैं और आ, अपने फ्रंट पेज में इस बॉक्स के अंदर हम पैराग्राफ को पेस्ट करेंगे एंड देन काउंट वर्ड्स पे क्लिक करते हैं। टोटल 198 वर्ड्स इसने तुरंत हमें दिखा दिया है ना। अब कुछ और भी कस्टमाइजेशन हम कर सकते हैं, जैसे ब्लू कलर का बटन आ रहा है ना, मैं इसको कमांड दूंगा भाई कि इस बटन का कलर मुझे ऑरेंज चाहिए। ChatGPT में हम यहाँ पे फिर से कमांड लिखते हैं, can you please change the button colour to orange and when I mouse hover the button then the button color should be black। ठीक है, मैंने इसे कमांड क्या दिया है भाई कि क्या आप बटन का कलर ऑरेंज कर सकते हो और जब मैं बटन पे माउस ओवर करूं तो उसका बैकग्राउंड कलर, मतलब बटन का जो बैकग्राउंड कलर है वो ब्लैक हो जाए। एंटर पुश करते हैं, हो सकता है कोड को मॉडिफाई करेगा। देखो इसने कोड को फिर से मॉडिफाई कर दिया। अब यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, certainly you can modify the code to change the button colour to orange and a hover effect change to the button colour to black. Here's an updated version of the code. इसने पूरा का पूरा कोड फिर से चेंज किया है और ये एक्सप्लेन भी कर रहा है असल में क्या हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इस कोड को यहाँ से कॉपी करो। जो हमने word count template dot P H P वाली फाइल बनाई थी, यहाँ से एग्जिस्टिंग कोड को डिलीट करेंगे और नया वाला कोड हमने पेस्ट करके बस सेव कर दिया है। सिर्फ इतना ही करना होता है। फिर से वापस आते हैं, इस फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। सो, अभी आप यहाँ पे देखो कलर इसका ऑरेंज हो चुका है। जैसे मैं माउस रखूंगा बैकग्राउंड कलर इसका ब्लैक हो गया। तो जो इसने कोड जनरेट किया है और जो कोड का आउटपुट है आप उसे और भी ज़्यादा कस्टमाइज करवा सकते हो। आप चाहो तो एक कमांड और दे सकते हो भाई कि जो टेक्स्ट एरिया तुमने जनरेट किया है तो बेसिकली उसमें थोड़ा सा बॉक्स शेडो इफेक्ट होना चाहिए। चलो थोड़ा बहुत और कमांड इसको हम देते हैं। यहाँ पे मैं क्या कहूँगा, इससे कहूँगा भाई जो टेक्स्ट एरिया है ना और जो बटन है दोनों के बीच में थोड़ा सा गैप डालो। देखो अभी गैप नहीं है यहाँ पे, थोड़ा गैप ऐड करवाते हैं। तो मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा कमांड इसको दूंगा, hey the code works fine But the button is sticked to the text area, could you please add some top margin to the button. ठीक है, मैंने इसको बोला है भाई कि टेक्स्ट एरिया और बटन आपस में चिपक गए हैं, क्या तुम बटन में टॉप मार्जिन थोड़ी सी ऐड कर सकते हो। एंटर पुश करते हैं, ये नया कोड हमें राइट करके देगा, देखना आप, ये देखो, certainly to add some top margin to the button and create some spacing between the button and the text area, you can update the CSS code as follows. अब कह रहा है CSS code आपको ऐड करना पड़ेगा या अपडेट करना पड़ेगा, पूरा कोड इसने नहीं दिया है। अब ये CSS code हम यहाँ से पहले कॉपी करेंगे, ठीक है। इसके बाद चलते हैं अपने PHP वाली फाइल में और फाइंड आउट करते हैं CSS code कहाँ पे दिया है। देखो ये CSS code है स्टाइल वाला, है ना। इस पूरे के पूरे स्टाइल को यहाँ से पहले रिमूव करते हैं और पेस्ट कर देंगे जो हमारा लेटेस्ट कोड है। तो भाई ये रहा लेटेस्ट कोड, इसमें मार्जिन टॉप 10 पिक्सल की ऐड कर दी गई है। एक बार पहले इस फाइल को सेव करते हैं और अपने फ्रंट पेज को हार्ड रिफ्रेश करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट आर, बाकी अदर टैब्स वगैरह बंद कर देते हैं। एक बार फिर से हार्ड रिफ्रेश करेंगे, कुछ कैश मेमोरी का इशू भी हो जाता है कई बार, या फिर यहाँ से भी कैश मेमोरी हम क्लियर कर देते हैं। तो ये आप देखो यहाँ पे कैश मेमोरी का इशू था, देखो बटन के ऊपर एक्स्ट्रा मार्जिन ऐड हो गई है। अब इस बटन को थोड़ा थ्री डी टाइप का बनवाते हैं, इसको कमांड देंगे could you please add some box shadow effect to the button, ठीक है। इससे कह रहे हैं भाई थोड़ा बॉक्स शेडो इफेक्ट लगा दो बटन में, समथिंग लाइक थ्री डी टाइप, ऐसा कुछ आप लिख सकते हो। एंटर पुश करते हैं, फिर से आपको देखो ना नया कोड देगा। देखो सर्टेनली इसने फिर से एक नया कोड दे दिया है। क्या कह रहा है भाई, to add a box shadow effect to the button and give it a three D like appearance you can update the C S S code as follows. तो भाई इस कोड को अब हमें यहाँ से कॉपी करना है और जो सी एस एस कोड यहाँ पे दिया है स्टाइल टैब के अंदर, इसे पहले यहाँ से हटाओ, ठीक है, देन पेस्ट कर देते हैं। जो नया वाला कोड आया है ना, देखो इसके अंदर बॉक्स शेडो इफेक्ट के लिए भी कोड लिखा हुआ है। एक बार सेव करते हैं इस फाइल को और फ्रंट पेज की कैश मेमोरी क्लियर कर देते हैं। सो, अभी आप देखो यहाँ पे बटन में थोड़ी सी बॉक्स शेडो इफेक्ट लग गया है, मतलब बटन थोड़ा थ्री डी टाइप का दिखाई दे रहा है। तो भाई इस तरह से आप ना पूरे के पूरे टूल को कस्टमाइज कर सकते हो। ChatGPT एक कमाल का टूल है जो बेसिकली आपकी हेल्प कर सकता है इस तरह की tools website create करने में। अभी आप ये टूल किसी से क्रिएट करवाते ना, किसी डेवलपर वगैरह से, तो वो आपसे अच्छे खासे पैसे चार्ज करता, शायद हज़ारों रुपए चार्ज कर लेता। बट ChatGPT ने ज़रा सी देर में आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया है। तो अब आपको करना क्या है भाई, स्मॉल SEO tools वाली वेबसाइट पे जाना, यहाँ पे काफ़ी सारे tools दिए हैं, आप ट्राई करना ChatGPT में जो जो टूल पॉसिबल हैं उन्हें आप क्रिएट करने की कोशिश करो।
बट ध्यान रखिएगा ChatGPT में कमांड आपको प्रॉपर देना पड़ता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे तो देखो स्टार्टिंग में मैंने इसको डिटेल में सब कुछ समझाया था, भाई मुझे क्या चाहिए है और प्लगइन की हेल्प से मुझे नहीं चाहिए, तो उसने प्लगइन वाला सॉल्यूशन मुझे नहीं दिया है। तो जो भी टूल आप बनवाना चाहते हो पहले समझो कि हाँ भाई किस टाइप का टूल बनवाना है, फिर ChatGPT को कमांड कैसे देनी है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, और अगर आप चाहते हो किसी आपके स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं, just let me know in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।